Hey friends, welcome back to the channel. मैं हूं dhiraj chaudhary, आप देख रहे हैं d treasure. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से चैनल में। और दो चीज़ें रह गई थी, आप जो देख रहे हो यहाँ पे वन ट्वेंटी फाइव ड्यूक, तो आज मैं इसकी बात करूँगा। और नेकेड वर्जन है, काफ़ी अच्छा एक बजट प्राइस्ड बाइक है KTM का, जो आपको मिल रहा है KTM के थ्रू। एंड uh, थोड़ा बहुत बैकग्राउंड नॉइज़ के लिए सॉरी। तो ये है K T M Duke one twenty five दो हज़ार बीस बी एस सिक्स मॉडल। बात करेंगे इसकी। आगे बढ़ने से पहले आप अगर वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर। वीडियो शुरू करेंगे इससे पहले आप देख लीजिए एक बार राउंड लुक, बाइक आखिर दिखता कैसे है, फिर हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम बात कर लेते हैं फ्रंट लुक की। तो एज यूजुअल कुछ इस तरीके से आपको फ्रंट लुक नज़र आ रहा है जो ड्यूक है। नेकेड बाइक है, काफ़ी कॉम्पैक्ट है एंड काफ़ी छोटा सा, मतलब बल्कि इतना ज़्यादा नहीं लगता है। एक बजट प्राइस बाइक है KTM का। परफॉर्मेंस नो डाउट बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है। जो लास्ट आपने देखा था आरसी का one twenty five, almost performance बहुत ही बढ़िया है इसका भी। अब बात कर लेते हैं फ्रंट सेक्शन की। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले दिख जाता है फ्रंट में फेंडर। ये आपको ट्यूबलेस टायर मिलता है सेवनटीन इंच का, फ्रंट एंड रियर दोनों आपको रेडियल टायर मिल जाता है एम आर एफ का। साथ में मैं बात कर लूँ फॉक्स का, तो यहाँ पे आपको मिलता है डब्ल्यू पी का U S D upside down forks, जिसमें आपको दिख जाता है reflector as usual B S six bikes में। यहाँ पे अगर मैं बात कर लूँ डिस्क का, तो यहाँ पे आपको फ्रंट में मिलता है थ्री हंड्रेड एम एम का disc plate with single channel A B S. जो यहाँ पे कैलिपर्स लगा हुआ है बाइबर का four piston radically mounted caliper लगा हुआ है फ्रंट में। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे आपको एल ई डी इंडिकेटर्स दिख जाता है। साथ में आपको यहाँ पे अगर देखेंगे तो ऊपर में आप नॉर्मल हेडलाइट मिलता है जिस पे KTM की बैजिंग है। यहाँ पे आपको मिलता है नॉर्मल हेलोजन, यहीं पे आपको पार्किंग लाइट में ये नॉर्मल बल्ब मिल जाता है। तो ये फ्रंट का कुछ लुक इस तरीके से नज़र आता है। इसके ऊपर में यहाँ पे आपको ये नंबर प्लेट माउंट है, एक छोटा सा विंडशील्ड दिया हुआ है, इसका कोई यूज़ है नहीं आखिर। चलिए बात कर लेते हैं हैंडल बार की। तो यहाँ पे हमें दिख जाता है ये clutch, pass switch, high beam, low beam, indicator, horn. Right hand side में हमें दिखता है यहाँ पे इंजन किल स्विच एंड ये सेल्फ। यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ इस तरीके से दिखता है, कम्प्लीटली फुल्ली डिजिटल कंसोल यहाँ पे दिया गया है। तो मीटर कंसोल में आपको ऑलमोस्ट चीज़ें जो है ऑलमोस्ट फंक्शन सेम ही है जो आपको पीछे से मैंने आर सी में दिखाया था, सेम वही एग्जैक्टली वही कंसोल यहाँ भी आपको मिल रहा है। अगर मैं इसको ऑन करता हूँ तो यहाँ पे आपको डिस्प्ले जो है कुछ इस तरीके से नज़र आएगा, जिसमें आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे इंडिकेटर, ये इंजन रेडी लाइट, ये आपको आर पी एम लिमिट light है। दूसरा आप कह लें इंडिकेटर, न्यूट्रल इंडिकेटर, यहाँ पे low beam, high beam. Right hand side में आपको दिख जाता है ए बी एस, यहाँ पे आपको सर्विस रिमाइंडर, नीचे आपको low fuel indicator, low fuel इस वजह से यहाँ पे ये लाइट जल रहा है, मतलब ये एक रिमाइंडर कह सकते हैं आप। साथ में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा ये R P M, kill switch on है, रिमाइंडर यहाँ पे है कि किल स्विच आपका ऑन है तो आप इसको ऑफ करेंगे तो ये बंद हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक चीज़ और देखने को मिल जाएगा टाइम, यहाँ पे आपको हीट, ये है टेम्परेचर लेफ्ट में, और राइट हैंड साइड में आपको मिलता है फ्यूल गेज। अगर मोड की बात करूँ तो अगर हम मोड चेंज करते हैं तो यहाँ पे एक्चुअल एफ सी और यहाँ पे फ्यूल कंजम्पशन दिखाएगा। दूसरा जो है trip one time, trip two, कितने टाइम में आपने ट्रिप टू किया है तो कितने टाइम में आपने, तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये आपको एक लैप जो आप एक रेस करते हैं तो कितने टाइम में आपने डिस्टेंस को कवर किया है वो चीज़ यहाँ पे दिखाएगा। तो कुछ इस तरीके से मीटर कंसोल है एंड यहाँ पे आपको इग्निशन स्विच। चलिए इसके अलावा हम बात कर लेते हैं फ्यूल टैंक की। तो फ्यूल टैंक पे यहाँ पे आपको दिख जाता है duke वन ट्वेंटी फाइव का स्टिकर यहाँ पे दिख जाएगा एंड ठीक इसके ऊपर आपको यहाँ पे कूलेंट का एक, यहाँ पे कूलेंट डलता है तो इसके नीचे कूलेंट का एक बॉक्स भी लगा हुआ है। लेफ्ट हैंड साइड में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे आपको चूँकि फुल्ली लिक्विड कूल्ड इंजन हमें मिल रहा है तो यहाँ पे रेडिएटर दिख जाएगा, साथ में ये क्रैश गार्ड, यहाँ पे आपको इंजन गार्ड भी दिया गया है जिसे हम कह सकते हैं अंडर बेली काउल, वो यहाँ पे लगाया गया है। साथ में अगर मैं एग्जॉस्ट की बात करूँ तो यहाँ पे आपको दिख जाता है कैटलिटिक कन्वर्टर जो कि यहाँ से शुरू होके यहाँ तक आता है। तो कंप्लीट फुल यूनिट दिया गया है कैटलिटिक कन्वर्टर का, फ्रेम कुछ इस तरीके से नज़र आता है। लेफ्ट में आपको यहाँ पे सिंगल लीवर जो गियर शिफ्टर है ये चीज़ है। यहाँ पे आपको फुटरेस्ट मेन राइडर का, ये पिलियन का है, ओपन चैन सिस्टम है। रियर में भी आपको यहाँ पे स्प्लिट सीट मिल जाता है जो कि क्वालिटी काफ़ी अच्छा है एंड यहाँ पे KTM की बैजिंग दिख जाती है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे ग्रैब हैंडल बार की तो यहाँ पे हमें मिलता है split grab handle bar. Right hand side में अगर मैं बात करूँ तो सेम वही यहाँ पे भी आपको KTM की बैजिंग दिख जाती है। साथ में यहाँ भी आपको टैंक पे Duke one twenty five का बैजिंग यहाँ भी दिख जाएगा। ये आपको क्रैश गार्ड मटेरियल काफ़ी सही लग रहा है इसका। रेसिंग KTM का एक बैजिंग मेन इंजन पे यहाँ दिख जाएगा। किक स्टार्ट इसमें नहीं मिलता, आपको पता है। ये रहा आपका ब्रेक पैडल जो कि रियर है एंड uh, यहाँ पे आपको मोनो शॉक मिलता है, फाइव वे एडजस्टेबल। अब बात कर लेते हैं रियर व्हील। तो रियर व्हील में हमें मिल रहा है टू थर्टी एम एम का डिस्क प्लेट। यहाँ पे आपको सिंगल चैनल ए बी एस ही दिया गया है। ये आपको बॉस का जो आप कैलिपर देख रहे हैं यहाँ पे floating caliper, single piston floating calipers का यूज़ किया गया है। साथ में आपको यहाँ भी एक मडगार्ड दिख जाएगा जिस पे KTM की बैजिंग लगी हुई है। अगर मैं बात करूँ व्हील की तो यहाँ पे भी आपको एम आर एफ का ट्यूबलेस टायर मिल गया है सेवनटीन इंच का रियर में। एंड uh, जो रियर लुक है कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे आपको complete L E D tail lamp दिख जाता है, ये रिफ्लेक्टर, ये आपको नंबर प्लेट माउंट एंड ये ऑब्वियस सी बात है number plate light indicator as usual signature style K T M काफ़ी अच्छा है। एंड ये देख रहे हैं आप कम्प्लीटली एल ई डी इंडिकेटर आपको मिल जाता है। तो ओवरऑल लुक आपको कुछ इस तरीके से नज़र आता है विथ स्प्लिट सीट। काफ़ी स्पॉटी फील होता है देख करके एंड एक बजट बाइक है तो नो मैटर अगर आप KTM लेना चाहते हैं तो परफॉर्मेंस में कोई डाउट नहीं और काफ़ी अच्छा है। बात कर लेते हैं इसके स्पेक्स की कि बी एस सिक्स में हमें और क्या क्या मिल रहा है। तो यहाँ पे हमें मिलता है single cylinder four valve liquid cooled engine. आपको पता है कि बी एस सिक्स में मैक्सिमम बाइक्स फ्यूल इंजेक्टेड आ रहा है, तो यहाँ भी आपको मिल जाता है फ्यूल इंजेक्टर। अगर मैं बात करूँ इंजन कैपेसिटी की तो one twenty four point seven C C का इंजन मिल जाता है जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करती है fourteen point five P S at nine thousand two hundred fifty R P M and जो मैक्सिमम टॉर्क हमें मिलता है वो है twelve newton metre at eight thousand R P M. यहाँ पे हमें फ्यूल टैंक कैपेसिटी थोड़ा सा कम मिल जाता है अदर के अपेक्षा, फिर भी हमें मिलता है टेन पॉइंट फाइव लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी। हम बात कर लेते हैं Mileage की, जो कि अक्सर लोगों को ये डिमांड होता है कि भाई Mileage क्या देगी, मतलब बाइक क्या देगी। तो देने के मामले में भाई बहुत ही दिलदार है ये, आपको मिल जाएगा फोर्टी प्लस Mileage इसमें। Forty plus means forty plus, forty तो मिलता ही मिलता है, तो डिपेंड करता है कि आप किस स्टाइल में राइड करते हैं, तो फोर्टी आप मान के चल सकते हैं। तो काफ़ी बजट बाइक है। अब हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की। तो प्राइस जो आपको ऑन रोड प्राइस पड़ेगा Duke one twenty five का हुआ है one lakh forty two thousand eight hundred forty two rupees. जी हाँ, एक लाख बयालीस हज़ार आठ सौ बयालीस रुपये इसका एक्स शोरूम प्राइस है।
डिपेंड करता है कि सिटी में है तो ऑन रोड प्राइस उसके हिसाब से डिफरेंट होगा, तो आप अपने नियरेस्ट डीलरशिप में संपर्क कर सकते हैं। तो ये था complete video Duke one twenty five का। वीडियो कैसे लगी और ये मॉडल मॉडल आपको कैसा लगता है आप कमेंट करके बता सकते हैं, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में। मुझे तो एक बजट बाइक काफ़ी अच्छा लग रहा है ड्यूक का। जो लोग ड्यूक लेना चाहते हैं और नॉर्मल उनको ज़्यादा रेसिंग नहीं करना या फिर ज़्यादा लंबा नहीं जाना, उनके लिए काफ़ी अच्छा एक बजट बाइक है। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और yes that's all for the day friends. अगर आप वीडियो को पहली बार देखें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर। इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर देना, आईडी है d treasure इंडिया, नीचे जो लिखी आ रहा है वही आईडी है। मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, ride safe and don't forget to say Jai Hind.